एक भाई ने कमेंट किया था, बोला था कि भाई ये जो रिकॉर्डिंग करते वक्त टच वाला आता है ऑप्शन, इसको कैसे गायब करें। तो भाई देखो, सबसे पहले तो सेटिंग में जाओ, उसके बाद सबसे नीचे यहाँ सिस्टम का ऑप्शन मिलेगा, फिर यहाँ ऊपर अबाउट टैबलेट दिख रहा होगा, क्लिक कर देना है। उसके बाद ये बिल्ड नंबर दिख रहा होगा, इस पर आपको सात बार क्लिक करते रहना है लगातार। और जैसे ही आप क्लिक करोगे इस तरीके से, तो ये पासवर्ड एंटर करने के लिए बोलेगा, आपको पासवर्ड डाल देना है। और जैसे ही पासवर्ड डाल दोगे ये बताएगा you are now a developer. अब आपको अबाउट टैबलेट वाला ऑप्शन दिख रहा है एरो का, उस पर क्लिक करके बैक आ जाना है। और उसके बाद यहाँ पर नीचे डेवलपर ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है। और अब यहाँ पर आपको सबसे नीचे की तरफ चले जाना है, इस तरीके से स्क्रॉल करना है, मतलब ये जो टच दिख रहा है इसको नीचे की तरफ लेके जाना है। फिर यहाँ पर शॉर्ट टचेस दिखेगा, इसको बंद कर देना है। जैसे ही बंद करोगे भाई देखो ये गायब हो चुका है, वो जो गोला सा आ रहा था वो गायब हो चुका है। मैं आपको दिखाता हूँ एक ऐप खोलकर, उसमें साफ साफ नज़र आता है कि Show touch आ रहा है कि नहीं आ रहा। देखो यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं आ रहा, ठीक है। मैं इस ऐप को यूज़ कर रहा हूँ लेकिन कुछ भी नहीं आ रहा। मैं एक बार ऑन कर देता हूँ इसको और फिर दिखाता हूँ वापस, देखो ये आने लग गया, ठीक है। ऐसे ही दोबारा से जाता हूँ, इसको बंद कर देता हूँ। तो भाई ये चीज़ हो जाती है बहुत आसानी के साथ, आप कर सकते हो, ठीक है। डेवलपर ऑप्शन को ऑन करके। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना।